Hello everyone and welcome back to Fostering Academy. This is me Nidhi presenting periodic classification table trick in front of you. मेरी कोशिश रही है कि आपके लिए ये बहुत ही सिंपल मैनर में मैं आपके सामने लेके आऊँ और इस चीज़ को समझने के लिए मैं आपको कहूँगी कि ये वीडियो बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखें। हो सकता है कि ये वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर हो जाए, but obviously I am going to tell you, to explain you each and every point in detail. जो भी चीज़ है किस तरह से हमें पता करना है कि कौन सा इसका ग्रुप है, कौन सा लाइक इसका पीरियड है, किस ब्लॉक में वो रिजाइड करता है। जितने Elements आपकी class 10th के अकॉर्डिंगली इंपॉर्टेंट है उन्हें किस तरह से ऑर्गेनाइज करना है, ये किस तरह से करना है, ये मैं आपको बताऊंगी। ऑलराइट, तो इसके लिए आपको ये वीडियो पूरी एंड तक देखनी पड़ेगी। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो go and press the subscribe button and bell icon along with it to get more videos like this in future. So let's start. Whatever element we have, कोई भी, कोई भी एक Element होता है उसके कुछ ना कुछ एटम्स होते हैं, we know that, fine. और वो एटम्स कहाँ पे होते हैं? वो पर्टिकुलर शेल्स के अंदर होते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। कोई भी एटम है, लाइक सपोज हमने यहाँ पे लिया सोडियम, आपको आगे एग्जाम्पल भी दूंगी मैं। सोडियम एक Element है, उसके कुछ एटम्स हैं, फाइन। अब वो एटम्स कहाँ पे रिजाइड करते हैं, उसके कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, क्या है, वो आपने देखना है। The thing which you have to remember only is atomic number. और वैसे ये आप अब तक कर चुके होंगे लर्न, और क्लास नाइन्थ में भी आपका ये बहुत ही रहा है कि आपको एटॉमिक नंबर्स लर्न करने थे। तो एटॉमिक नंबर तो एटलीस्ट हर बच्चे को याद होते हैं, और नहीं याद तो उसको याद कर लो। एटलीस्ट ट्वेंटी Elements, फर्स्ट ट्वेंटी Elements के एटॉमिक नंबर ज़रूर अच्छे से याद कर लो, वो ज़रूरी है, ठीक है। Then उनके कुछ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होती है वो बताती है कि वो जो उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है वो कौन से शेल में आते हैं। We know कि कौन कौन सी शेल्स होती हैं, let us go through that. But before that I would like to tell you कि जो भी ये Elements हैं उनके एटम्स एक तो पहले कुछ ना कुछ शेल्स में प्रेजेंट होते हैं। शेल्स कौन सी होती हैं? के होती है, एल एम एन होती है एंड सो ऑन, हमें यहीं तक करनी है। एंड फर्दर ये के एल एम में तो होती हैं, लेकिन ये शेल्स अपने आप में इतनी बड़ी होती हैं कि उनके अंदर और भी छोटे-छोटे कमरे होते हैं। जैसे एक बड़ा घर है, सपोज एक घर है, इस घर के अंदर बहुत से लोग रहते हैं, तो क्या घर के अंदर एक ही पूरी एक ही छत है, एक ही घर है पूरा घर तो ऑब्वियसली एक है, क्या कमरे नहीं होंगे उसके अंदर? डेफिनेटली होंगे, उसके अंदर रूम होंगे। तो सिमिलरली जस्ट लाइक that कि ये जो शेल है, के शेल है, ये एक घर है, एल शेल है ये दूसरा घर है, एम शेल है ये तीसरा घर है, एन शेल है ये फोर्थ घर है। तो ये घर हैं अलग-अलग।
इलेक्ट्रॉन्स के, और वो बताते हैं कि किसमें कितने कितने लोग आ सकते हैं। के के अंदर जो के घर है जिसका एड्रेस के है उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। एल के अंदर maximum to maximum eight electron आ सकते हैं, एम के अंदर भी मैक्सिमम एट इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, एन के अंदर मैक्सिमम एटीन इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, एंड सो ऑन। ठीक है, तो अब जो दो लोग ये रहते हैं, क्या ये एक ही कमरे में रहते हैं? नहीं, उनके भी अलग-अलग कमरे हो सकते हैं। ठीक है, तो उसी तरह से हर शेल का अपने अपने अलग-अलग सब शेल्स होंगी, और कौन सी होंगी? S, P, D and F. अब इसमें इस एक रूम के अंदर कितने कितने लोग एडजस्ट हो सकते हैं ये मैं अभी आपको आगे बताती हूँ। Let's move on. Now we have atom, और कौन कौन सी शेल हैं ये देख लीजिए। के शेल में टू इलेक्ट्रॉन हैं, एल शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स हैं, एम शेल में भी एट इलेक्ट्रॉन्स हैं और एन शेल में एटीन इलेक्ट्रॉन, मतलब these are the maximum number of electron जो यहाँ पर बताया गया है। आगे देखते हैं, ये शेल्स के बारे में तो मैंने आपको बता दिया और आपको अभी तक पता भी चल गया होगा, प्रीवियस क्लास में भी आप करके आए हैं। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो नाइन्थ क्लास का है उसके लिए भी ये बहुत ईजी मतलब हो जाएगा उसके लिए भी। तो फर्दर हम देखें कि सब शेल्स कौन सी हैं। We have the first subshell that is S, इसके अंदर maximum to maximum two electrons आ सकते हैं। Then we have P, P के अंदर सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। Then D, D के अंदर टेन इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। एंड then F, F के अंदर फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं। I have mistakenly written it here in the capital form, capital letter, इसको हम वैसे स्मॉल लेटर्स से डिनोट करते हैं, S, P, D and F. ठीक है, अब आपको जो याद रखने वाली चीज़ है वो ये है कि एस शेल के अंदर, एस सब शेल के अंदर टू इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, पी सब शेल के अंदर मैक्सिमम सिक्स इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, डी सब शेल के अंदर मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं एंड एफ शेल के अंदर maximum to maximum fourteen electron आ सकते हैं, that's it, इससे ज़्यादा नहीं। अब ये शेल्स का क्या पंगा है, ये एस पी डी एफ, ये के में भी ये चारों शेल्स रिजाइड करती हैं, एल में भी ये चारों शेल्स होती हैं, एम में भी ये चारों शेल्स होती हैं, एन में भी ये चारों शेल्स होती हैं। ठीक है, मतलब कहने का क्या हुआ कि जो के शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं ना वो एस में जाएंगे, पी डी एफ, मतलब जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, जितने जितने लोग हैं उतने उतने एडजस्ट होते जाएंगे। लेकिन हर शेल का, यानी के शेल भी एस से ही शुरू होगी, एल शेल भी एस से ही शुरू होगी, एम शेल भी एस से ही शुरू होगी और एन शेल भी एस से ही शुरू होगी। I hope ये आपको क्लियर होगा। अगर नहीं क्लियर तो आप एक बार फिर से इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, धीरे धीरे आपको ये अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी और इसे लिख लिख के करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
आगे देखते हैं। Suppose we have an element sodium. The symbol for sodium is Na. Now we have its atomic number 11. We know that electronic configuration किस तरह से करते हैं, जब फर्स्ट शेल K है, देन L है, देन M है। I have told you कि K के अंदर मैक्सिमम 2 इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, तो 11 में से 2 चले गए इलेक्ट्रॉन्स K, K के पास। How many are left? We are left with 9 electrons now. अब ये 9 इलेक्ट्रॉन्स फर्दर कहाँ जाएंगे? L में जाएंगे। L में मैक्सिमम कितने आ सकते हैं? 8 आ सकते हैं। तो हमने यहाँ पे 8 इलेक्ट्रॉन्स रख दिए, नाइन, 9 में से 8 इलेक्ट्रॉन सेट हो गए। अब कितने बचे? 1 बचा। अब 1 इलेक्ट्रॉन M में जाएगा, ठीक है। M में we can again have 8 number of maximum electron. तो this is configuration for sodium element. ये इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है 2 8 1। आई होप ये क्लियर होगा आपको। देन ये इसकी शेल्स हैं, ठीक है ना। 2 belongs to K shell, 8 belongs to L shell and 1 belongs to M shell. Let us move on further. अब इसकी हमने शेल्स तो देख ली, लेकिन के एल एंड एम ये शेल्स में ये रिजाइड करता है, ये हमने देख लिया। अब सब शेल्स में कैसे जाएगा ये देखते हैं। नाउ सबसे पहले जो के शेल है उसके इलेक्ट्रॉन्स स्टार्ट होंगे, सब शेल्स में डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो as I told you earlier कि हर शेल एस से स्टार्ट होगा, तो सबसे पहले एस में मैंने बताया था आपको अभी कि 2 इलेक्ट्रॉन्स मैक्सिमम आ सकते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं यहाँ पर? वी हैव 2 इलेक्ट्रॉन्स है, तो 2 के 2 इलेक्ट्रॉन्स एस में चले जाएंगे। अब इतना तो हमें पता चल गया कि एस में 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो एस के अंदर चले गए, लेकिन अब इसकी भी आगे क्या होती है, कॉन्फ़िगरेशन होती हैं, ठीक है। वो कैसे होती है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम लिखते हैं कि ये जो सबशेल है एस सबशेल, इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं वो किस शेल को डिनोट कर रही है, के शेल को। अगर वो के शेल को डिनोट कर रही है तो हम लिखेंगे इसका सबसे पहले यहाँ पे 1। उसके बाद हम लिखेंगे कि किस ब्लॉक में है, ठीक है। ब्लॉक में इसकी किस सब शेल के अंदर है, तो दैट इज एस, ठीक है, एस का है ये। एंड कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं that will be written here, ठीक है। मैं आपको फिर से बताती हूँ यहाँ पर। सबसे पहले हमने लिखना है कि शेल, कौन सी शेल को ये बिलोंग करता है, ये फर्स्ट शेल का है, ठीक है। देन कौन सी सब शेल में है, sub shell will be your second part, first part will be shell, second part will be sub shell. ये एस सब शेल की है तो यहाँ हम लिख देंगे S. Now the third part की नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है एस सब शेल के अंदर। We have only 1 electron here, fine, it is 2, it must be 2।
टू। तो we have two electrons here, तो हम यहाँ लिख देंगे वन एस टू। अब किस तरह से लिखना है ये तो आपको समझ में आ गया होगा कि सबसे पहले हमने शेल लिखनी है, फिर हमने इसका लिखना है सब शेल की कौन सी सब शेल में है, फिर हमने बताना है कि इसके नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स इस पर्टिकुलर सब शेल के अंदर कितने हैं। तो ये हमारा बन जाता है इसका electronic configuration. You can see that ये फर्स्ट शेल के शेल को, ये जो फर्स्ट वाला है ये के शेल को डिनोट कर रहा है, एस जो है ये सब शेल को डिनोट कर रहा है, और ये जो वन है दैट इज़ वन इलेक्ट्रॉन। ये मिस्टेकनली मैंने वन लिख दिया है, यहाँ पर टू आएगा, टू इलेक्ट्रॉन, फाइन। तो दैट इज़ इट। तो ये इस तरह से इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते हैं। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए, अगर नहीं क्लियर तो गो बैक एंड वहाँ देखिए कि मैं एक बार फिर से यहाँ पर रिपीट कर देती हूँ आपके लिए कि तीन चीज़ें होंगी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर, सब शेल की कॉन्फ़िगरेशन के अंदर। सबसे पहले हम लिखेंगे कि किस शेल को ये बिलोंग करता है। अगर वो के शेल को बिलोंग करता है तो यहाँ वन आएगा, अगर एल शेल को बिलोंग करता है तो टू आएगा, अगर एम शेल को बिलोंग करता है तो थ्री आएगा, और एन शेल को बिलोंग करता है तो फोर आएगा। हेयर यहाँ पे के शेल है तो हमने लिख दिया one. Now the second thing यहाँ पे आएगी कि कौन सी सब शेल की कॉन्फ़िगरेशन हम यहाँ पर बना रहे हैं। हम यहाँ पर एस सब शेल की कॉन्फ़िगरेशन बना रहे हैं तो लिखेंगे यहाँ पर एस। और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इसके अंदर हैं, इस पर्टिकुलर सब शेल के अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, वो हैं हमारे पास टू। तो हमने यहाँ लिख दिया टू। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सब शेल की हो गई वन एस टू। तो ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए। इतना अगर क्लियर हो जाएगा तो हम आगे बढ़ेंगे, नहीं तो आप दोबारा से देख सकते हैं। अब हम देखते हैं एल शेल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब हमने जैसे के, के की स्टार्ट की थी एस से, वैसे ही एल की भी एस से ही स्टार्ट होगी। फाइन। तो सबसे पहले इसकी सब शेल होगी, ये हमारे पास है एस पी डी एफ, ये हम यहाँ लिख लेते हैं। तो हम सबसे पहले एस को यूज़ कर रहे हैं। एस के अंदर maximum to maximum two electrons आ सकते हैं, मैंने अभी आपको बताया। तो यहाँ पर इसकी मुझे आगे से वो लिखनी है इसकी कॉन्फ़िगरेशन, सब शेल की कॉन्फ़िगरेशन। तो किस तरह से लिखेंगे, सबसे पहले हमने लिखनी होती है शेल, देन उसकी लिखना होती है सब शेल, देन लिखना होता है कि कितने नंबर ऑफ हमारे पास इलेक्ट्रॉन इसके अंदर हैं। शेल कौन सी है, एल शेल है। I told you for K we have to write one, for L we have to write two, for M we have to write three. तो एल शेल है तो हम यहाँ लिखेंगे टू। सब शेल कौन सी है, एस है, तो फिर से हमने लिखा एस। कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, टू हैं, तो हमने लिख दिया टू। तो two S two will be its electronic configuration for sub shell. Fine. अब यहाँ से हमारे पास एट इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक है, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितनी है, एट है। अब एट में से टू इलेक्ट्रॉन्स तो चले गए हमारे एस सब शेल के पास, कितने बचे, How many are left? 8 में से 2 इलेक्ट्रॉन चले गए, we are left with 6 electron, we are still left with 6 electron. तो इसकी भी अभी हमने इसको किसी और घर में बिठाना पड़ेगा ना, ये कहीं भटकेंगे तो है नहीं। तो एस वाला है वो कहता है कि मेरे पास तो भाई 2 ही लोग आ सकते हैं और 2 आ चुके हैं, अब बाकी यहाँ से बाहर जाओ। अब आगे बाकी के 6 लोग कहाँ जाएंगे? बाकी के 6 लोग जाएंगे पी के अंदर, ठीक है। तो पी का जो है, मैं पहले इसको यहाँ से इरेज कर देती हूँ जो ये लिखा गया है नीचे, तो दैट, हाँ ना। अब यहाँ पी सबशेल में, अच्छा ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, एस के अंदर जो है पी, अ, 2 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, पी के अंदर मैक्सिमम 6 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, डी के अंदर मैक्सिमम 10 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं और एफ के अंदर मैक्सिमम 14 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, जैसे हमने के एल एम एन का किया था for 2 8 8 18, this are the maximum number of electron जो इसके अंदर रिजाइड कर सकते हैं। अब हमारे पास आ गया पी सबशेल। पी सबशेल के अंदर बाकी के बचे 6 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो 6 के 6 वो कहेगा कि हाँ जी ठीक है, मेरे घर में 6, अ, पीपल कैन रिजाइड, मैं 6 लोगों को अंदर ले सकता हूँ। तो उसने 6 के 6 को उठा लिया। और यहाँ पर अब हम इसकी किस तरह से कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, अगेन पहले हम लिखेंगे कौन सी शेल है, एल शेल है, एल के लिए हम 2 लिखेंगे। सब शेल कौन सी है, अब हमारी सब शेल जो यूज हो रही है वो है पी, तो हम लिखेंगे पी, पी सब शेल। और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है इसके अंदर, we have 6 number of electron, तो इसकी जो सब शेल की कॉन्फ़िगरेशन होगी वो होगी two P six. Fine, I hope कि आपको ये क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। नहीं हो रहा तो लिख लिख के करिए और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Then उसके बाद हम देखते हैं, अब हमने इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन थी, 2 इलेक्ट्रॉन्स को हमने सब शेल में डिवाइड कर दिया, 8 इलेक्ट्रॉन्स को भी सब शेल में डिवाइड कर दिया। अब लास्ट वाला बचा हमारा एम शेल। अब एम शेल के इलेक्ट्रॉन्स को भी हमें सब शेल में डिवाइड करना पड़ेगा। ऑलराइट, तो देख लेते हैं इसको किस तरह से डिवाइड होगा। तो it has only 1 electron. Again M shell भी एस से ही शुरू होगा, एस पी डी एफ, ठीक है। अब जहाँ हमारे इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो जाते हैं ना, 8 इलेक्ट्रॉन जैसे एस और पी में ख़त्म हो गया तो डी में जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ख़त्म कहानी। अगले शेल पे चलो, अब अगले शेल से आ गया हमारे पास एस। सबसे पहले हम एस ले लेंगे, ठीक है। It can have maximum of 2 electrons. M कह रहा है मेरे पास एक बंदा है, क्या तुम्हारे घर में जगह है? वो कह रहा है हाँ मेरे घर में 2 जगह है। एस सबशेल कह रहा है मेरे घर में 2 लोगों की जगह है, तो एक बंदा है आपका, आप आ सकते हो, बिल्कुल आराम से आ सकते हो, तो ठीक है जी आ गया। अब एम शेल यहीं पे हो गया हमारा कंप्लीट, पी डी एफ में जाने की हमें ज़रूरत नहीं है। फाइन, अब इसकी कॉन्फ़िगरेशन कैसे होगी, अगेन शेल कौन सी शेल है, एम है, for M we have to write 3। Then sub shell, sub shell कौन सी है यहाँ पे, एस सब शेल है।
और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं यहाँ, 1। तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगी सब शेल की, that will be three S one. It will be written in the form of exponent form. इस तरह से लिखने का इसका तरीका है, इसी तरह से इसको लिखते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि क्या नंबर किस चीज़ को डिनोट कर रहा है। लाइक 3 जो है वो शेल, कौन सी शेल है, थर्ड शेल है, that is M shell. S जो है वो सब शेल है, और ये जो 1 है, these are the number of electron. अब ये हम क्यों कर रहे हैं, इतनी बड़ी राम कहानी क्यों करी है हमने, क्या ज़रूरत है हमें? ज़रूरत अभी तक तो हमने किया नहीं ऐसा, ना हमारी बुक में कहीं पे ऐसा मिला। तो ये ज़रूरत बच्चे इसलिए है क्योंकि, क्योंकि ताकि आप ये टेबल, जो periodic classification का टेबल है ना, बहुत ही आसानी से बना सको। ये बहुत ही इजी वे हो जाएगा। अगर अभी तो मैं आपको एक एक शेल का, लाइक एक एक इसका बता रही हूँ, एक एक बता रही हूँ, तो लेकिन इसके बाद आपको सिर्फ एक ही, अ, लास्ट वाले का आपको निकालना है शेल का जो है कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। इसके बाद आपको सारा निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रही हूँ। आगे देखते हैं। अब ये थ्री एस वन आया, थ्री एस वन ये है क्या एक्चुअली, हमें क्या पता चल रहा है इससे? जो ये 3 है ये बता रहा है कि कौन से पीरियड में ये एग्जिस्ट करता है। एस जो है वो बता रहा है कौन से ब्लॉक में एग्जिस्ट करता है, और ये जो 1 है वो बता रहा है कौन से ग्रुप में ये एग्जिस्ट करता है। अब आपको अचानक से उठ के आ जाए कि बताओ जी सोडियम कौन सा ग्रुप में है, कौन से पीरियड में है, कौन से ब्लॉक में है, तो आपको पूरा टेबल लर्न करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। अगर आप इसकी सबशेल की कॉन्फ़िगरेशन निकाल लेते हो तो ये बहुत ही सिंपल है जी। आप बता सकते हो कि ये एस ब्लॉक में है, ये थर्ड पीरियड में है, ये फर्स्ट ग्रुप में है। थर्ड पीरियड आता है यहाँ से, this is the third period, और group number one, group number 1 हमारा यहाँ होता है। और S block, S block obviously block जरूर देखने हैं, ये एस ब्लॉक होता है, ये पी ब्लॉक होता है, ये डी ब्लॉक होता है, एंड उसके नीचे यहाँ पर एफ ब्लॉक होता है। तो ये देखना बहुत ही ज़रूरी है। अब ये कैसे पता चलेगा हमें, ये भी मैं आपको अभी क्लियर करती हूँ। लाइक वी हैव दिस, अब यहाँ पर ना जैसे सोडियम दिया हमें 281, हमें इलेक्ट्रॉनिक, अगर एटॉमिक नंबर इसका पता है हमारे को 11 है, ये इसकी है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लास्ट वाला, जस्ट बिल्कुल लास्ट वाला आपने देखना है, ठीक है, लास्ट वाला। बट इसके लिए आपको पहले भी देखने पड़ेंगे, और वो किस तरह से देखने हैं वो ये है कि जो पहला है ये के शेल का है, ये एल का है, ये एम का है। ये मैं करने का तरीका बता रही हूँ फास्ट वाला, आप प्रैक्टिस करेंगे हो जाएगा। It will hardly take a day और टू। आप इस सभी Elements को निकाल निकाल के देख लीजिए और उसके बाद आप एकदम से कुछ ही सेकंड में इसका आंसर फाइंड आउट कर पाओगे। और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, और अब तो एम सी क्यूज़ के फॉर्म में आना है तो आप, अ, लाइक ये बहुत ज़रूरी है करना, ठीक है। तो के शेल, के शेल का एस में आपको पता है टू चले गए, ख़त्म। एल का, एल का एस में दो जाएंगे, पी में जाएंगे सिक्स, ख़त्म। एम के एस में जाएंगे, ठीक है। तो इसकी आपको सिर्फ और सिर्फ लास्ट वाले की जो है सबशेल की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको फाइंड आउट करनी होगी, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं किस तरह से निकालते हैं सबशेल की कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहले आता है शेल, कौन सा शेल है, थर्ड शेल है, लिख दिया थ्री। देन इसका आ, कौन सा है आगे हमने बतानी है, सब शेल कौन सी है। ये सिर्फ एस में आके ख़त्म हो गया क्योंकि इसका एस एक ही इलेक्ट्रॉन था। अगर यहाँ होते ज़्यादा, मैं अभी आपको एग्जांपल दूंगी आगे, अगर यहाँ होते ज़्यादा तो हम उसको और तरह से करते। अभी ये सब शेल है यहाँ पर एस, ठीक है, एस पे आके ख़त्म और इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। कॉन्फ़िगरेशन इसका हो गया सब शेल का। देन उसके बाद कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, वन इलेक्ट्रॉन है, number of electrons only one. तो हमारा ये बन गया थ्री एस वन। तो इसका मतलब आप डायरेक्टली बता सकते हो कि हाँ जी ये कौन से ब्लॉक में है, एस ब्लॉक में है, कौन से पीरियड में है, थर्ड पीरियड में है, कौन से ग्रुप में है, फर्स्ट ग्रुप में है। तो इस तरह से आप बहुत ही इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। लेट्स मूव ऑन फर्दर, मैं और Elements का आपको बताती हूँ। अब जैसे ये है, सपोज मैं आपको इसमें से आ, ये आप एक एक चीज़ करके देखेंगे, ठीक है। इसके लिए मैं आ, बता देती हूँ आपको, लाइक कार्बन का, ऑलराइट, कार्बन, कार्बन का we have the atomic number six, six, fine. तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा हमारा टू एंड फोर, ठीक है। तो ये के शेल है, ये एल शेल है। के शेल के लिए हमारा सबसे पहले एस में जाएगा, ठीक है, एस में दो होते हैं, कंप्लीट हो गए। एल शेल के लिए ये पहले एस में जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन अभी भी बाकी हैं हमारे, four minus two, two, two electron बाकी हैं, उसको घर नहीं मिला। अब उसके घर देने के लिए हम पी के पास जाएंगे, पी के अंदर यहाँ टू इलेक्ट्रॉन आ गए और ये हो गया ख़त्म। तो इसकी जो फाइनल जो आउटर मोस्ट सबशेल है उसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हमें फाइंड आउट करनी है। अब इसकी कैसे निकालेंगे जी कॉन्फ़िगरेशन, ये, ये आ जाएगा हमारा यहाँ पे कौन सी शेल को BELONG करता है, कौन सी शेल को BELONG करता है, ये एल शेल को, दैट इज सेकंड शेल, तो हमने लिख दिया यहाँ पे टू। फिर कौन सी सब शेल को BELONG करता है, ये सब शेल है इसकी पी, और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इस सब शेल के अंदर, वी हैव टू। तो its subshell electronic configuration will be two P two. इसका क्या मतलब हुआ यहाँ पे, इसका मतलब हुआ कि ये सेकंड पीरियड में रहता है लेकिन पी ब्लॉक में है। अब ये चीज़ आपको ब्लॉक्स की बहुत ही अच्छे से जानकारी होनी चाहिए। ये वाला ब्लॉक एस है, ये वाला पी है। अब ये पी ब्लॉक के अंदर सेकंड पीरियड में, यानी कि सेकंड पीरियड में सेकंड ही ग्रुप में, ठीक है, सेकंड ग्रुप में, यानी कि इस तरह से बनाओगे सेकंड पीरियड सेकंड ग्रुप, यहाँ पे पी ब्लॉक का यहाँ कार्बन कहीं ना कहीं आपको दिखाई देगा। तो आई होप कि आपको क्लियर होगा, ठीक है। इसका और एक एग्जांपल दे देती हूँ मैं आपको।
आप ये सारे फाइंड आउट कर सकते हो बहुत ही ईजीली, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ फॉस्फोरस का एग्जांपल दे देती हूँ। 15, we have 15 for phosphorus, phosphorus 15। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा हमारा के एल एम में जाएगा, पहले जाएंगे 2, then जाएंगे 8, we are still left with 5, तो 5 चले जाएंगे एम में, ठीक है। तो ये इसका हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब सबशेल की कॉन्फ़िगरेशन, सबशेल में देख लेते हैं कहाँ कहाँ कितना डिवाइड हो रहा है। तो ये 2 है, सबसे पहले जाएगा एस में, 2 इलेक्ट्रॉन भर गया। एल है, सबसे पहले एस में जाएगा, 2 इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं एस के अंदर। फिर अभी भी बाकी है हमारे पास, कितने बाकी हैं, एट माइनस टू, सिक्स बाकी हैं, ठीक है। तो यहाँ पी में जाएगा, पी कितने ले सकता है, मैक्सिमम 6 ले सकता है, तो यहाँ पे आ गए 6 इलेक्ट्रॉन, ये ख़त्म। अब आगे चलते हैं, एम की बारी है, एम के 5 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो सबसे पहले ये एस में जाएगा, कितने, 2 लेता है एस मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं लेता। कितने बचे हमारे यहाँ पर, 3 बचे। तो उसके बाद आ गया हमारा पी, सेकंड सबशेल, दूसरे घर में जाएगा वो कि अब हमें यहाँ पर जगह दे दो, तो पी मैक्सिमम 6 ले सकता है, तो 3 वो इजीली ले लेगा, और ये हो गया हमारा ख़त्म। अब क्या करना है, ये जो लास्ट वाला है इसके अकॉर्डिंग हमने इसकी कॉन्फ़िगरेशन बनानी है। तो कैसे बनेगी जी, ये जो लास्ट वाला है, सबसे पहले हमने लिखनी है शेल, कौन सी शेल है, थर्ड शेल है एम, तो यहाँ लिखेंगे 3। देन अगेन उसके बाद है हमारी सब शेल कौन सी है, पी, और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है पी के अंदर, वी हैव 3। तो इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी सब शेल की, that will be three P three. इसका क्या मतलब हुआ कि ये आपका periodic classification का हम बना देते हैं टेबल सा, एंड ये आ गया पी ब्लॉक। तो पी ब्लॉक हमें पता है कि ये पी ब्लॉक होता है, इसके थर्ड ग्रुप, ये, अ, थर्ड पीरियड, सॉरी ये पीरियड है, थर्ड पीरियड 1 2 3, ये थर्ड पीरियड हो गया, ठीक है। और ये third group 1 2 and 3, somewhere here 1 2 3, तो यहाँ पर जो है आपका कहीं ना कहीं फॉस्फोरस आपको दिखेगा। अब वो क्वेश्चन ऐसे पूछेंगे कि बताओ फॉस्फोरस का कौन सा ब्लॉक है, किस ग्रुप में वो रिजाइड करता है, उसका कौन सा, अ, पीरियड में वो रिजाइड करता है, तो आप यहाँ से पूरा टेबल याद करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो I hope कि आपको ये अच्छे से अब क्लियर हो गया होगा, और अगर नहीं भी हुआ बच्चे तो मैं आपको यही कहूँगी कि आप इसको फिर से देखिएगा। ये डेफिनेटली मुझे नहीं लगता इसको समझने में कोई भी परेशानी है, बार बार देखिए जब तक समझ ना आ जाए, बहुत ईजीली समझ आएगा आपको। और एक एक Element के आप खुद से करके देखिए इसकी कॉन्फ़िगरेशन, मैंने वैसे यहाँ पर सब दे दी है, और ये मैंने जो रेक्टेंगुलर मार्क बनाए हैं इसका मतलब ये है कि जब हमें periodic classification में इसकी हमने प्लेस देखनी है तो हम ये लास्ट वाला ही देखेंगे, हमें पूरी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने की ज़रूरत ही नहीं है, पूरे सबशेल की कॉन्फ़िगरेशन निकालने की ज़रूरत ही नहीं है, हमें सिर्फ लास्ट वाले की निकालनी है। आउटर मोस्ट जो भी हमारे शेल होंगी, इसकी सब शेल की जो आउटर मोस्ट सब शेल हैं उसका ही सिर्फ हमने लग-, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन फाइंड आउट करना, उसी से हमें पता चल जाएगा कि ये कौन से पीरियड में है, कौन से ग्रुप में है और कौन से ब्लॉक में है।
तो ये सारा आप करके देखना। अगर फिर भी आपको लगता है कि कोई भी पर्टिकुलर Element का आप सही तरीके से सबशेल की कॉन्फ़िगरेशन नहीं बना पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, मैं उस पर फिर से वीडियो बना दूंगी। बट ये ज़रूर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर कीजिए। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है एंड, uh, आपको लगा है कि ये किसी तरह से आपको हेल्प करेगा तो please do like it, comments कर दीजिए थोड़े से अच्छे अच्छे, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले कि मैंने आपके लिए कुछ अच्छा किया है। एंड शेयर कीजिए ऐसे अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ। शेयरिंग इज़ केयरिंग हमने अपने गुरु से सीखा है, तो ये बहुत ही अच्छी एक चीज़ है। तो जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे अपनी नॉलेज करने के बाद आप किसी और को समझाएंगे, आपके खुद के डाउट्स क्लियर होंगे। करके देखिएगा ज़रूर। So thank you so much, that was all for today and thank you for watching this video. ये लंबी हो गई है, thank you so very much.